भाजपा प्रत्याशी dhullu mahto के समर्थन में bjp की राष्ट्रीय प्रवक्ता Nazia Elahi खान dhanbad पहुंची। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए नाजिया ने केंद्र सरकार के विकास के कार्यों और अल्पसंख्यकों के लिए किए गए कार्यों को लोगों के सामने रखा। इस दौरान Nazia Elahi खान Congress और गठबंधन के नेताओं पर जोरदार हमला भी बोलती नजर आई।
ऐसे 28 पार्टी मिलकर के इनका मुख्य उद्देश्य है कुर्सी कैसे आती है। बहुत सारे।
सर्वोच्च न्यायपालिका के कॉन्स्टिट्यूशन बेंच पे पॉलीगेमी और न्यायपालिका के कॉन्स्टिट्यूशन बेंच पे पॉलीगेमी और हलाला को बैन करने के लिए मेरा पिटिशन ऑलरेडी चल रहा है। और उससे पहले अगर यूसीसी आ जाता है तो समझिए कि हम बेटियां जो हैं वो पंख लगा करके आकाश में उड़ेंगे और मोदी जी धन्यवाद धन्यवाद करेंगे। पूछना चाहती हूँ कि जिन राज्यों में Congress की सरकार है या indi गठबंधन की सरकार है, वहाँ सारे लोगों के हाथ में भीख का कटोरा काहे है? सारे के सारे के पास काहे नहीं सरकारी नौकरी है? सरकारी नौकरी के आंकड़े गूगल पे मिल जाएंगे जो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है। हम भाई कुछ छुपाते नहीं हैं, जो है ब्लंट है, ट्रांसपेरेंट है, सबके सामने है, सबके सामने है। मैं पूछना चाहती हूँ कि केरला में काहे लोग ऐसे बिना सरकारी नौकरी के हैं? पश्चिम बंगाल में सरकारी नौकरी कहाँ है? आपको पता है पश्चिम बंगाल में 7% भी सरकारी नौकरी नहीं है, 7% भी नहीं है। तो श्रीमती ममता बनर्जी खाली माँ माटी मानुष होगा, माँ को भी बेच रही है वो, मांस बलात्कार करवा करके माटी भी बिक रहा है और मानुष का तो कोई कदर ही नहीं है पश्चिम बंगाल में। तो जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, आप चलिए मेरे साथ उत्तर प्रदेश, मैं आपको बताती हूं कि कितनी सरकारी नौकरी है। देखिए, एक प्रोपेगेंडा बनाया जा रहा है और Congress और इंडिया अलायंस, जिसका कोई अस्तित्व नहीं है, जिसका कोई मान्यता नहीं है, जिसने 53 साल में देश को सिर्फ डुबाया है, युवाओं को भड़काया है, युवाओं को बहकाया है, युवाओं को आफ्ताब जैसा बलात्कारी बनाया है, युवाओं को नासिर खान जैसा बलात्कारी बनाया है। वो चाहते हैं कि ये सिलसिला चलता रहे, पर हम जैसे लोग और भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी के नेतृत्व में ये क्राइम और भारत में नहीं होने देंगे। अरे कोई संविधान बदल सकता है क्या? संविधान में छल कपट तो इंदिरा गांधी जी ने किया था इमरजेंसी लगवा करके। अरे भैया, संविधान का विरोध जितना इंदिरा गांधी जी ने किया वो तो कोई कर ही नहीं सकता है। और जिसने भी संविधान पढ़ा है, ये भी वकील है, मैं भी वकील हूँ, संविधान को छूना भी मुश्किल है। अब मैं आप लोगों को पहली बात बता देती हूँ, आर्टिकल 1 उठाइए, भारत इंडिया किसने बनाया? गांधी परिवार ने। 370 आर्टिकल काहे को लगाया, कैसे लगाया, क्लॉज 9 कहाँ चला गया था, क्यों छुपाया, कश्मीर की लाइब्रेरी में क्यों छुपा था क्लॉज 9? तो ये सारे संविधान के साथ छल कपट और मनुष्य के साथ छल कपट, ये गांधी परिवार का कार्य है, ये हमारा कार्य नहीं है। हम सबके साथ और सबके विकास के साथ बढ़ना चाहते हैं। कि आज से 10 साल पहले मतलब आलू मिलता था 25 पैसा केजी, चावल मिलता था 1 रुपया केजी, और अचानक से दाम बढ़ गया क्या? अचानक से हो गया है क्या? 53 साल में भारत के सबको सरकारी नौकरी Congress नहीं दे पाया, लेकिन 10 साल में अपेक्षा है कि हर एक घर में सरकारी नौकरी होनी चाहिए। अरे भैया, घर में नई बहू आती है ना, उसको भी समय दिया जाता है। और भारत में जिस तरह से मोदी जी के नेतृत्व में जो जीरो ग्राउंड से लेकर के बड़े बड़े कार्य हुए हैं, उसको गिनवाने अगर बैठूंगी तो कल सुबह हो जाएगा, क्योंकि कार्य इतने ज़्यादा है कि मैं लिस्ट भी लेकर के आई हूँ। इस पर भी भाजपा पर इल्ज़ाम लगता है। मैं ऐसी हूँ कि मैं खुद बोलती हूँ, इस पर भी भाजपा पर इल्ज़ाम लगता है। मुझे एक बात बताइए कि मायावती ने कहा था कि अखिलेश चोर है और अखिलेश ने कहा था मायावती चोर है, ज्योति बासु ने कहा था ममता चोर है, ममता ने कहा था ज्योति बासु चोर है, शरद पवार ने कहा था ठाकरे जी के यहाँ से घपला हो रहा है, ठाकरे जी ने कहा था कि शरद पवार के यहाँ से घपला हो रहा है। तो इन सारे लोगों के कंप्लेन लेटर पर अगर ईडी और सीबीआई काम कर रहा है तो हमें काहे को टारगेट किया जा रहा है भैया? रोज तो खुद ही चिल्लाते थे मन सजा करके कि ये लोग चोर हैं, ये लोग डकैत है। अरविंद केजरीवाल ही बोलता था ना Congress की सरकार चोर है, और Congress बोलती थी कि अरविंद केजरीवाल चोर है। तो अब तो ईडी और सीबीआई अपना काम कर रही है। देखिए, मसला ये है कि गांधी जी का फोटो जहां आता है ना, वहां पर Congress ही समझ लेता है राहुल बाबा का दोस्त का फोटो है, सजा लो अलमारी में, इसीलिए ये सब कर रहा है। लेकिन ईडी हो, सीबीआई हो, एनआईए हो, एनएसजी हो, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये अपने कर्तव्य का पालन under the barricade of law करते हैं and law always take its own course. कोई इसके बैरिकेड को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता है। Nobody can play their diabolic mind under the constitution of law.